प्यारे विद्यार्थियों, आप देख रहे हैं हिंदी विषय का जो है 2023 का प्रश्न पत्र। तो चलिए इसको देखते हैं, इसके Solution क्या क्या होंगे। थोड़ा सा प्रश्न पत्र हल्का सा मतलब जो है ब्लर आया हुआ है, बाकी पूरा प्रश्न पत्र सही है। तो यहाँ पर जो पहला प्रश्न पूछा गया है, इसमें आपको एक कथन जो है सही है उसे पहचान करके लिखना है। तो यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए चार, इनमें से कोई एक ही कथन सही है। जो कथन सही है उसको बता देता हूं मैं। रामचंद्र शुक्ल प्रसिद्ध निबंधकार हैं, ये बिल्कुल कथन आपका सही है। इसके बाद दूसरे क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। दूसरे क्वेश्चन में गुनाहों के देवता उपन्यास के लेखक जो हैं वो कौन है, तो आंसर आ जाएगा हमारा धर्मवीर भारती। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है चिंतामणि निबंध संग्रह है, तो ये किसका है, रामचंद्र शुक्ल का। ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। चौथा क्वेश्चन है सही विकल्प का चयन कीजिए। इसमें भी विकल्प आपका सही जो है उसी को चयन करना है। इसमें पूछा गया है आपसे, तो यहाँ पे जो विकल्प सही है वो बता देता हूं मैं। रामचंद्र शुक्ल प्रसिद्ध निबंधकार एवं समीक्षक के रूप में जाने जाते हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए जैसे कहीं कहीं प्रश्न जो है उसके अक्षर जो है मिटे हुए हैं क्योंकि ये साफ नहीं भेजा गया है या फिर फोटो खींचने में कोई परेशानी होगी। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें गद्य को कवियों की क्या कहा जाता है, तो गद्य को कवियों की कसौटी कहा जाता है। तो यहाँ पे सौ ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा गया एक अंक के नाटक को क्या कहा जाता है, तो एक अंक के नाटक को एकांकी कहा जाता है। सौ ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट पार्ट में आपसे पूछा गया है रानी केतकी की कहानी के रचनाकार जो है कौन है, तो इंशा अल्लाह खान है। आप भी अपना pdf जो है pdf बना करके जो अपना क्वेश्चन paper है, जो आप जिस जिले में भी रहते हैं आप अपना जिला मेंशन करना चाहें तो कर सकते हैं। साफ pdf बना करके आप हमें भेज सकते हैं। उसके Solution जो है आपको इसी वीडियो के माध्यम से, जैसे आप इस वीडियो में देख रहे हैं ऐसे ही एक वीडियो के माध्यम से आपको उसका सॉल्यूशंस मिल जाएंगे। 2022 के प्रश्न पत्र सभी सब्जेक्ट के हमने सॉल्व करवा दिए हैं, ऑलरेडी वो सॉल्व हैं, काफ़ी टाइम से सॉल्व किए गए हैं और उन सभी को देखना चाहें तो सारे प्रश्न सॉल्व मिलेंगे, उसमें आपके सारे सब्जेक्ट भी सॉल्व मिलेंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है आप डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। प्लेलिस्ट आप देख लेना, प्लेलिस्ट में बहुत कुछ अवेलेबल है। अगर आप प्लेलिस्ट देखते हैं तो बहुत बेहतर होगा आपके लिए। और साथ ही साथ एक चीज़ आप Share करना ना भूलें, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। केवल Share कर दें अपने दोस्तों के साथ में, क्योंकि इन प्रश्न पत्रों की हो सके आपको आवश्यकता ना हो, लेकिन किसी दूसरे के लिए ये संजीवनी का काम कर सकते हैं। इसमें आठवां क्वेश्चन है हिंदी खड़ी बोली गद्य की प्रथम रचना है, तो चंद छंद वर्णन की महिमा। ठीक है, कौन सी है हिंदी खड़ी बोली गद्य की प्रथम रचना कौन सी है, चंद छंद वर्णन की महिमा। तो यहाँ पे सौ ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है शताब्दी के द्वितीय व तृतीय चरण को क्या कहा जाता है, तो शताब्दी 19वीं शताब्दी के, ठीक है, यहाँ पे मिटा हुआ है देखो, यहाँ पे 19वीं शताब्दी।
शताब्दी के द्वितीय व तृतीय चरण को क्या कहा जाता है? तो उसको बोलते हैं हम आधुनिक काल। तो बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। सरस्वती पत्रिका के संपादक जो हैं वो कौन हैं? तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा महावीर प्रसाद द्विवेदी। सा ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है? तार सप्तक के संपादक हैं। तार सप्तक के संपादक जो है वो अगए हैं, तो सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। भक्ति काल की रचना है, तो भक्ति काल की रचना जो है विनय पत्रिका है, तो बी ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया है इसमें आपसे पूछा गया खुमाणों ससो के रचनाकार हैं, तो वो कौन है? दलपति विजय हैं। बी ऑप्शन जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें छाया दोत्तर काल का समय माना जाता है, तो छाया बा दोत्तर काल का समय जो है इसको मानते हैं 1938 से, ठीक है, 1947 तक। हालांकि इसमें ऐसा कुछ ऑप्शन नहीं है, लेकिन 1938 वाला दिया हुआ है तो इसीलिए ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो है किसी कवि को राष्ट्र कवि का सम्मान प्राप्त हुआ, तो किस कवि को, किस कवि को राष्ट्र कवि का सम्मान प्राप्त हुआ, तो वो मैथिली शरण गुप्त हैं जिनको राष्ट्र कवि का सम्मान प्राप्त है। उसके बाद में तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष जो है वो कौन सा है, तो 1943 है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो है हिंदी का प्रथम महाकाव्य माना जाता है, तो पृथ्वीराज रासो को महाकाव्य जो है माना जाता है, वो भी प्रथम हिंदी का, ठीक है, संस्कृत का अलग है, हिंदी का अलग है। रीति काल का अन्य नाम जो है वो क्या है, तो वह है आपका श्रृंगार काल, तो यहाँ पे बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामचरितमानस में कुल खंडों कांडों की संख्या माना जाता है, तो इसमें सात कांड है रामचरितमानस में। छायावाद की विशेषता जो है वो क्या है, तो छायावाद की विशेषता जो है सौंदर्य एवं प्रेम, तो स ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन, इसमें गद्यांश दिया गया है एक, इस गद्यांश को देख सकते हैं आप, पढ़ सकते हैं, पढ़ लीजिए। और इसमें जो प्रश्न दिए गए हैं, छोटे छोटे प्रश्न पूछे गए हैं, इस टाइप का गद्यांश आ सकता है। उपरोक्त का संदर्भ लिखना है, अंशों की व्याख्या करनी है, जो भी आपको अंश दिए जाएं। रेखांकित अंश जो है इसमें दिखाई नहीं दे रहा है, मिटा हुआ है आई थिंक, ठीक है। और जो भी आप इस टाइप का प्रश्न देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। बुरी संगति से व्यक्ति को क्या हानि होती है, और ईर्ष्या की बड़ी बेटी का नाम निंदा है। जो व्यक्ति ईर्ष्यालु होता है वह बुरे किस्म का निंदक भी होता है, दूसरे की निंदा वह करता है कि इस प्रकार दूसरे लोग जनता अथवा मित्रों की आंख से गिरकर गिर जाएंगे और स्थान रिक्त हो जाएगा, उस पर ये अन्यासी बैठा दिया जाऊंगा। तो इस तरह से ये जो आपको दिया गया है, ये छोटा सा दूसरा जो पार्ट है इसमें दिया गया है, ठीक है। इसमें से कुछ मिक्सअप सा है, जो कटा पटा सा है, तो यहाँ से आपका थोड़ा सा देख लेना आप, जो है आपका दूसरा प्रश्न संख्या इसमें आप देख लीजिए, ये प्रश्न है, ठीक है। इसके बाद में ये जो प्रश्न दिया गया है, ये ख पार्ट या क ख ग, तो इसमें क पार्ट तो ये था प्रश्न संख्या का, ये ख पार्ट, ये दूसरे प्रश्न है, ठीक है। यहाँ से इसको देख लेना आप, है ना। और इसमें जो है तीन प्रश्न पूछे गए हैं। इसके बाद में नेक्स्ट जो पार्ट है, इसमें आपको पद्यांश दिया गया है, इसमें क पार्ट है और ख पार्ट है, इसमें से किसी एक का जो है संदर्भ सहित करना है।
इसके बाद में नेक्स्ट जो पार्ट है, इसमें प्रश्न नंबर चार का, इसमें आपका क पार्ट में जो है आपको आचार्य रामचंद्र शुक्ल, जयशंकर प्रसाद या राजेंद्र प्रसाद, या फिर आपका जो दूसरा प्रश्न है, इसमें कवि का परिचय, दोनों में कवि का परिचय देकर के उनकी एक रचना का नाम जो है आपको देना है। इसमें सूरदास, तुलसीदास और बिहारी लाल जो कि ये कवि हैं और ये जो हैं आपके लेखक हैं, ठीक है। इसमें आपको निम्न का संदर्भ सहित हिंदू में अनुवाद कर देना है, तो एक पार्ट तो ये है और दूसरा पार्ट ये है। इसके बाद जो है आपके अपने पाठ्य पुस्तक से कोई एक श्लोक लिखना है जो कि आप जानते हैं अच्छी तरह से, हर बार प्रश्नों में पूछा जाता है। निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर संस्कृत में स्पष्ट देना है। तीन प्रश्न है, इसमें से कोई भी दो दे देने हैं। आगे मैं आपको बता देता हूँ, करुण रस अथवा हास्य रस की परिभाषा उदाहरण सहित आपको बतानी है। रूपक अथवा उत्प्रेक्षा अलंकार की परिभाषा उदाहरण के साथ बतानी है और रोला अथवा सरोठा छंद का लक्षण और उदाहरण आपको लिखना है, ठीक है। यहाँ पे कहीं कहीं मिटा हुआ है तो मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे छंद है। इसके बाद में है यहाँ पे निम्नलिखित उपसर्गों में से किन्हीं तीन के मेल से एक एक शब्द जो है बनाइए। तो जैसे अप से आपका अपमान हो जाएगा, प्र से प्रहार हो जाएगा और अपि से आपका ये मिटा हुआ है, अपि है तो अपि से आपका अपितु हो जाएगा। इसी तरह से अभी है यहाँ पर, ये अभी से आपका अभिमान हो जाएगा, यहाँ पर परि से परिवर्तन हो जाएगा और सु से सुगम हो जाएगा। इस तरह से आपको कोई भी एक एक शब्द जो है तीन बनाने हैं। उसके बाद में ख पार्ट में आपसे पूछा गया निम्नलिखित में से किसी दो प्रत्ययों का प्रयोग करके एक एक शब्द बताइए। तो यहाँ पे आई बताएँगे, आई को मिला करके हम मिठाई बनाएँगे और दूसरा जो है ता को मिला करके उदारता बना देते हैं। इसी तरह से आप वट से बना सकते हैं, और भी कुछ है यहाँ पे मिटा हुआ है तो दिखाई नहीं दे रहा है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो एक दो क्वेश्चन जो है मिटे हुए थे इसमें। निम्नलिखित में से किन्हीं दो के समास विग्रह कीजिए तथा समास का नाम लिखिए। तो यहाँ पर जो है आपको देखना है, यहाँ पर देखिए <clears throat> त्रिलोक का मतलब होता है तीन लोगों लोकों का समूह जिसमें द्विगु समास होता है, तो ये त्रिलोक का आंसर हो गया। इसी तरह से आपका ये वाला जो है समझ में नहीं आया था तो इसीलिए हमने इसको नहीं किया। यहाँ पे अन्न जल, तो अन्न और जल जिसमें द्वंद्व समास है, और इसके बाद में जल और थल, जल और थल में भी आपका द्वंद्व समास है। उसके बाद जो आपका नेक्स्ट पार्ट में पूछा क्या गया है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो के तत्सम रूप लिखने हैं। तो मुँह को मुख जो है तत्सम रूप होता है, जो संस्कृत से यूँ के त्यों उठा करके रख दिए जाते हैं हिंदी भाषा में। घर को ग्रह कहते हैं तत्सम रूप में, और दूध को दुग्ध कहते हैं, और धरती को धरित्री कहते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट जो है आपका, इसमें निम्न में से दो शब्दों को, शब्दों के दो दो पर्यायवाची लिखने हैं। जैसे पर्वत है तो पहाड़ होता है, इसका गिरी होता है, इसीलिए फूल, फूल जो है फूल का सुमन होता है, कुसुम होता है, कुसुम होता है, और चंद्रमा का चाँद होता है, शशि होता है, जल का पानी होता है, नीर होता है, ठीक है। इस तरह से आप लिख सकते हैं। मैंने अपनी मर्जी से लिखा है, आप अपनी मर्जी से लिख सकते हैं। प्रश्न नंबर नौ की बात करें, निम्न में से किन्हीं दो में संधि विच्छेद कीजिए और संधि का नाम लिखिए। तो यहाँ पर जो है प्रयुक्तम, तो प्रति प्लस उत्तरम जो हो जाएगा, तो यहाँ प्रयुक्तम हो जाएगा और इसमें यण संधि है। इसके बाद में यहाँ पर है आपका, ये थोड़ा सा मिटा हुआ है तो इसको हमने छोड़ दिया है। यहाँ पर दूसरा जो है अत्यंत, अत्यंत में अति प्लस अंत हो जाएगा और इसमें यण संधि है, ठीक है। और अगला चौथा भी मिटा हुआ है तो इसीलिए इसको छोड़ दिया गया। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है, इसमें पूछा गया निम्नलिखित शब्दों के षष्ठी विभक्ति एक वचन के रूप लिखने हैं। षष्ठी विभक्ति लिखनी है और आपको एक वचन बताना है। तो मति अथवा फल, तो मति का जो है आपको षष्ठी विभक्ति हो जाएगा मते, और इसमें जो आपका फल का जो हो जाएगा एक वचन में, देखो षष्ठी विभक्ति और एक वचन में मति का मते हो जाएगा, और आपका फल का षष्ठी विभक्ति एक वचन जो है फलस्य हो जाएगा। इसके बाद में मधु अथवा नदी है, तो आपका मधु का जो षष्ठी विभक्ति एक वचन है वो मधुनः हो जाएगा और नदी का नदाह हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद में आपका नेक्स्ट निम्नलिखित में से किसी एक धातु एक धातु लकार पुरुष और वचन लिखिए, तो किसी एक का जो है आपको लिखना है, ठीक है। तो हम यहाँ पर जो भी हमको समझ में आ रहे हैं, यहाँ पे दिख रहे हैं, उनको हम आंसर लिखेंगे। हस्तु में जो है आपका हस धातु है, लोट लकार है, प्रथम पुरुष है, एक वचन है। इसी तरह अपठाम में जो है आपका पठ धातु है और यहाँ पे लड लकार है और उत्तम पुरुष है, ठीक है, और साथ ही साथ ए बहुवचन है। और पठ धातु में, पठ में आपका पठ धातु है, लोट लकार है, मध्यम पुरुष है और एक वचन है। इस तरह से आपको इनके वचन लिख देने थे। अब इसके बाद में निम्नलिखित वाक्यों को संस्कृत में अनुवाद करना है, तो इसमें से कोई दो के करने हैं आपको, तो यहाँ पे तीन दिए गए हैं, इनमें से कोई भी दो आपको करने थे। निम्नलिखित विषयों में से किसी एक पर आपको निबंध लिखना है, जिसमें विज्ञान के चमत्कार, कंप्यूटर उसकी उपयोगिता, बेरोजगारी की समस्या। अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के जो है उत्तर आपको एक हिसाब से उत्तर लिखने हैं। तो यहाँ पर मुक्तिदूत खंड काव्य की कथा वस्तु जो है संक्षेप में लिख देनी है और साथ ही साथ मुक्तिदूत खंड काव्य के आधार पर गांधी जी की चरित्र चित्रण जो है आपको बतानी है। तो इस तरह से ये आपका पेपर हुआ। शेयर करना ना भूलें, ये शेयर बहुत ही मस्ट रहेगा आपका, ताकि दूसरे स्टूडेंट भी तैयारी कर सके अपनी अच्छे तरीके से। और सारे मॉडल पेपर्स प्लेलिस्ट जरूर देखें। Thank you very much, have a good day.